10 अक्टूबर से reliance jio ग्राहकों को इंटरकनेक्ट यूजर चार्ज यानी कि आईयूसी देने पड़ रहे हैं। यानी जो ग्राहक 10 अक्टूबर या उसके बाद नया रिचार्ज करा रहा है, उन्हें आईयूसी टॉपअप भी लेना पड़ रहा है। jio से जब किसी दूसरे नेटवर्क पर कॉलिंग की जाती है, तब ग्राहकों को छह पैसे प्रति मिनट की दर से चुकाने होते हैं आईयूसी चार्ज jio में। अब हम आपको बता दें, jio अपना आईयूसी टॉपअप को समझा रहा है ग्राहकों को। आपको बता दें, jio ने एक वीडियो के माध्यम से ग्राहकों को समझाया है कि अगर आप jio से किसी दूसरे नेटवर्क पर कॉल करते हैं, तब उसे आधे घंटे के लिए एक रुपये अस्सी पैसे आईयूसी चार्ज देने होंगे। jio से jio नेटवर्क पर कॉलिंग नहीं ली जाएगी, यानी कि फ्री होगा। कंपनी का कहना है कि आईयूसी चार्ज दूसरी कंपनियों की तुलना में बहुत सस्ते हैं। जिस तरह से jio ने ये कहा है कि दूसरी कंपनी यानी कि दूसरे नेटवर्क से हमारा आईयूसी चार्ज सस्ता है, यानी कि jio सीधे तौर पर दूसरे नेटवर्क यानी कि आइडिया, वोडाफोन, एयरटेल जैसे नेटवर्क पर निशाना साध रहा है। उन्हें अपने से कम आंकते हुए वो देख रहा है कि हमारा जो आईयूसी चार्ज है वो बेहद कम है और दूसरे नेटवर्क jio के मुकाबले बहुत ज़्यादा चार्ज लेते हैं। पर हम आपको बता दें कि कुछ वक्त पहले ही एयरटेल और वोडाफोन ने साफ तौर पर कह दिया था कि वो आईयूसी चार्ज नहीं लगाते हैं। उन्होंने ग्राहकों के लिए वॉइस कॉलिंग फ्री रखी हुई थी। वहीं अब jio ने ये जो शुरू किया है, जिस तरह से वो दूसरे नेटवर्क पर जहर उगलता हुआ दिखाई दे रहा है, इस साफ तौर पर ये साबित कर रहा है कि वो दूसरे नेटवर्क से काफ़ी पीछे होता जा रहा है, जिसके चलते उन्होंने दूसरे नेटवर्क पर ये आरोप लगाए हैं कि दूसरे नेटवर्क ज़्यादा चार्ज लेते हैं jio के मुकाबले। next9tech से नाजमिन की रिपोर्ट।